वेल्टम डू हेल्टियर एटों आज हम बात करने वाले हैं फिमोसिस या फाइमोसिस कहते हैं इसको यह जो प्रॉब्लम होती है मेल्स में होती है जिसमें जो फोर स्केम होती है बेनिस की वो पीछे तक नहीं जाती है काफी पेनफुल होता है अगर इसको फोर स्केम को आप पीछे करने के ट्राय करते है तो काफी पेनफुल होता है और एलोपैथी कहती है कि इसके लिए सर्जरी करा लेनी चाहिए यंग एज में यह प्रॉब्लम होती है ज्यादा था लेकिन कई लोगों में काफी बड़े होने तक यह प्रॉब्लम रह जाती है जिसके कारण उनको कई तरह के डर रहते हैं वो शादी से भागते हैं कि हम शादी करके सुखी नहीं रह सकते हैं तो इसके लिए क्या किया जाए सर्जरी की जाए बिल्कुल जरूरत नहीं है सर्जरी करने के लिए एकदम आसान उपाय है ये उपाय अगर आपने किया तो एक से तीन महीने के अंदर अंदर आपकी जो फेमोसिस की प्रॉबलम है वो पूरी तरह से ठीक हो जाती है और उपाय इतना आसान है कि आपका हर्ड़ी कुछ पैसा खर्च होगा है इसमें आपको करना क्या है नारियल का तेल लेना है और फ्रेश अलोवेरा का जेल मिल जाए तो फ्रेश अलोवेरा का जेल लेना है नारियल का तेल अलोवेरा का जेल इसको मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है किसी ग्रैंडर में ब्लैंडर में किसी में भी डाल के मिक कर लेना है और उसके और पूरे अपने पेस को अपलाई करना है सामने का पोर्षन उता है एड ऑफ को के और पेस कड़े जही होता है पहले जो first portion है उसका इसको पकड़के इस तरह से प्रट करते चैनल प्रट करना है तरब इसको खीछते रहे हैं तरह से हम आपको कार्दना हमें प्रलब कन काउचे मिक्ष्छ से ने लिगी अक्रट में सटने तो snack पर पर जाने तरफ लगाने के बात है यह अगर आपके पास फ्रेश अलोवेरा नहीं है यह तो जो भी सूधिंग और जो एसेंशियल उते हैं उनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं बादाम के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी तरह के ऐसे तेल का जो आपको सूधिन लगते हैं उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं और बस इस तरह से अगर आप ठीचते बस रहेंगे तो कुछ लोगों को तो 15 दिन में ही आराम आ जाता है कुछ लोगों को एक मेने में आ जाता है और maximum से maximum लोगों को ज्यादा से ज् सब्सक्राइब करना है और वीडियो जो आपको पसंद आते हैं उन्हें शेयर और लाइक करना है अन्यवाद